तो कहानी के शुरू में हमें बताया जाता है कि रेज नाम का virus पूरे शहर में फैल गया है, जिस वजह से लोग zombies में बदल रहे हैं और एक दूसरे को मारकर खा रहे थे। फिर हमें एक छोटा सा घर दिखाया जाता है, जिसमें छह लोग थे जो zombies के virus से बचे हुए थे। उन लोगों में एक आदमी Don, जिसके साथ उसकी वाइफ Alice, एक बूढ़ा कपल और दो लोग और थे। Alice उस घर में बचे हुए सामान से कुछ खाना बना रही थी। Don बाहर के हालात देखकर बहुत परेशान था, क्योंकि उसने अपने बच्चों को स्कूल ट्रिप पर फ्रांस भेजा हुआ था। दरअसल ये virus इसी शहर ब्रिटेन में फैला हुआ था। यही वजह थी कि Don के बच्चे इस virus से महफूज थे। यहाँ पर सब लोग खाने के टेबल पर बैठे हुए थे। उनके घर में बिल्कुल अंधेरा था। सभी लोग आपस में ना ही बात करते हैं और ना ही किसी किस्म का शोर था। तभी उनका कोई दरवाजा जोर जोर से खटखटाने लगता है। कहता है, मुझे प्लीज अंदर आने दो, दरवाजा खोल दो, मुझे बचाएं। दरअसल ये आवाज दस साल के छोटे बच्चे की थी। बच्चे की आवाज सुनकर Alice कहती है कि प्लीज हमें दरवाजा खोलना चाहिए, हम उस बच्चे को अंदर आने देते हैं। जब ये दरवाजा खोलते हैं तो हम देखते हैं बाहर दोपहर थी। इन्होंने बस अपने घर में ही अंधेरा किया हुआ था ताकि कोई ज़ॉम्बी इन्हें देख ना पाए। ये उस बच्चे को अब अंदर कर लेते हैं और खाने के लिए कुछ देते हैं। पूछताछ करने पर बच्चा बताता है कि मेरे मॉम डैड ज़ॉम्बी बन गए और मेरे पीछे पड़े हुए हैं, वो मुझे खाने आ रहे थे। Don पूछता है कितने लोग थे? वो कहता है बहुत सारे। इनमें जो दो और लोग थे उनमें से लड़की बहुत ज्यादा डरी हुई थी और बाहर झांकने लगती है। उसे दूर से बहुत सारे zombies की आवाजें अपनी तरफ आते हुए सुनाई दे रही थी। तभी एक ज़ॉम्बी अचानक से आकर सीधा उस लड़की पर हमला कर देती है। इर्द गिर्द भी बहुत सारे zombies आ गए थे और अंदर आने की भी कोशिश करते हैं। Alice उस बच्चे को बचाकर ऊपर की तरफ जा रही थी। Don भी उसके पीछे आता है। वो Alice को बहुत बार कहता है कि उस बच्चे को छोड़ दो Alice, हमें भागना है, मगर वो Don की बात को नहीं सुनती। उधर वो बूढ़ा कपल बाहर एक और घर में छुप गए थे, मगर वो भी ज़ॉम्बी से बच नहीं पाते। जिसके बाद अब जिधर कमरे में Alice बच्चे के साथ थी उधर भी बहुत सारे zombies आ गए थे। दूसरे कमरे में Don था। वो Alice को पुकारता है, देखो इधर मेरी तरफ, मेरे पास आओ। मगर दरमियान में इतने ज्यादा zombies थे कि वो उनका मुकाबला नहीं कर पाती। तभी ये देखकर Don ने भी अपने दरवाजे को बंद कर लिया था। Alice उसे बार बार आवाजें दे रही थी, कहाँ पर हो Don, मेरी मदद करो। मगर Don उस साइड का दरवाजा बंद करके दूसरे दरवाजे से बाहर की तरफ भाग गया था। उसके पीछे और भी बहुत से zombies थे जो भूखे उसकी तरफ भाग रहे थे। हम Alice को देखते हैं जिसकी आवाज मदद के लिए आना अब बंद हो गई थी। Don बहुत शर्मिंदगी में रोता भाग रहा था कि उसने अपनी बीवी Alice को छोड़ दिया, उसकी मदद नहीं की। आगे जाकर उसे तालाब में वही लड़का मिलता है जो इनके साथ घर में रह रहा था। वो कश्ती को चलाते हुए हड़बड़ाहट में पानी में गिर जाता है। उस लड़की को भी zombies ने पकड़ लिया था और काट कर मार देते हैं। Don अकेला ही बचा था जो उस कश्ती में बैठकर जा रहा था। फिर आगे हमें कहानी एक महीने बाद की दिखाई जाती है, जिसमें बताते हैं कि ज़ॉम्बीज अब भूखे रहने की वजह से आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो रही हैं। इस शहर में अब आर्मी फोर्स का कब्जा था। वो इस सारे मामले को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे थे। तभी हमें एक सार्जेंट Doyle दिखाया जाता है, जो कि स्नाइपर निशानेबाज की टीम में था। उसे जैसे ही ज़ॉम्बीज दिखे, उसने उन्हें अपनी गन से निशाना लगाकर मारना था। Don को भी आर्मी वालों ने बचाया हुआ था। इस तरह छह महीने गुजर चुके थे। अब ज़ॉम्बीज भी बहुत कम कहीं कहीं पर थे। इसी दरमियान हमें एक डॉक्टर भी दिखाई जाती है, जो इस वायरस पर स्टडी कर रही थी। अब जो लोग दूसरे शहरों में फंसे हुए थे, उन्हें दोबारा से अपने घरों में लाने के लिए आर्मी प्रोग्राम शुरू कर देती है। मगर अभी भी सबको सेफ जोन में रहना था, ना कि अपने घरों में, जो कि अमेरिका यूएस आर्मी फोर्स की निगरानी में था। अभी तक सौ के आसपास लोग थे जो अपने इस शहर ब्रिटेन में वापस आ गए थे। इन्हीं में Don के बच्चे भी थे। डॉक्टर जब बच्चों को वापस आता देखती है तो परेशान हो जाती है, क्योंकि वो ये सोच रही थी कि आखिर कैसे इन बच्चों को संभाला जाएगा। डॉक्टर अब Don के बेटे का टेस्ट करती है, जिसमें वो देखती है उसकी आंखें दो कलर की थी, यानी कि उसकी आंख का आधा रंग कुछ और आधा कुछ और था। डॉक्टर उससे पूछती है, क्या तुम्हारी फैमिली में किसी और की आंखें भी ऐसी हैं? Don का बेटा कहता है हाँ मेरी मॉम की, यानी कि Alice की आंखों का रंग ऐसा था। Don जब अपने बच्चों से मिलता है तो बहुत खुश था। वो दरअसल अभी भी इस सेफ जोन में रहकर आर्मी के साथ मिलकर काम कर रहा था, इसीलिए वो अपने बच्चों को उस जगह पर ले आता है जहाँ पर वो रह रहा था। वो अपने बच्चों को उनकी मॉम Alice के साथ हुए हादसे के बारे में भी बताता है। रात के वक्त सोते हुए Don के बेटे को अपनी मॉम के सपने आ रहे थे। उसे ऐसा लगता है कि शायद वो अपनी मॉम का चेहरा भूलता जा रहा है। सुबह को जब Don अपने काम पर चला जाता है तो उसके बच्चे चुपके से सेफ जोन से निकलकर भाग गए थे और भागते भागते अपने घर पहुंच गए थे ताकि वो अपनी मॉम की कोई तस्वीर ले सके। तभी आर्मी को भी इनके बारे में पता चल जाता है कि दो बच्चे सेफ जोन से भाग गए हैं, मगर तब तक वो दोनों अपने घर पर थे, जहां पर Don के बेटे को अपने घर के ऊपर वाले हिस्से से कुछ आवाजें आ रही थी। जब वो ऊपर जाकर देखता है तो उधर उसकी मॉम थी, यानी कि Alice, जिसको Don zombies के दरमियान में छोड़कर चला गया था। खैर Don का बेटा अपनी मॉम के गले लग गया था, तभी उसे दर्द होता है। दोनों बहन भाई जब अपने घर से बाहर आते हैं तो देखते हैं आर्मी की फौज थी जो सेफ जोन में दोबारा लेने आई थी। वहाँ पर तीनों को क्वारंटाइन में रखा गया था। Alice को बांधकर लैब में रखा जाता है। डॉक्टर उसका ब्लड टेस्ट करती हैं। वो ये पता करना चाहती थी कि कहीं Alice भी ज़ॉम्बी वायरस से इन्फेक्टेड तो नहीं। तभी उन्हें पता चलता है कि Alice इन्फेक्टेड तो हुई थी, मगर उसकी इम्यूनिटी इतनी पावरफुल, इतनी ताकतवर थी कि उस पर ज़ॉम्बी वायरस का असर नहीं हुआ। इसीलिए अभी तक वो ज़ॉम्बी भी नहीं बनी थी, मगर उसके खून या फिर किसी भी वजह से दूसरे लोग उससे इन्फेक्टेड हो सकते थे, यानी कि अगर कोई भी इंसान उसके पास रहा तो वो ज़ॉम्बी बन जाएगा। ये सारी बातें सुनकर डॉक्टर की आर्मी जनरल उसे मारने का फैसला करते हैं, क्योंकि उन्हें ऐसा लग रहा था कि एलिस सबके लिए खतरा हो सकती है, ताकि किसी और को एलिस की वजह से कोई नुकसान ना हो। मगर डॉक्टर जनरल को समझाती है कि देखिए एलिस की इम्यूनिटी, उसकी जीन्स बहुत अलग हैं, हम उसके खून से वैक्सीन बना सकते हैं। अब जब इन सारी बातों का Don को पता चलता है कि उसकी बीवी एलिस जिंदा है, वो अपने बच्चों के पास जाता है, मगर वो उस पर गुस्सा थे। कहते हैं कि डैड, आप तो कह रहे थे कि मॉम मर गई हैं, ज़ॉम्बी बन गई हैं, तो वो कैसे जिंदा हैं? Don अपने बच्चों की बातें सुनकर बहुत डरा हुआ था, क्योंकि सच्चाई सिर्फ वही जानता था कि वो एलिस को छोड़कर भागा था, इसीलिए वो सबसे पहले एलिस के पास जाता है और रोकर उसे माफी मांगता है। अब जैसे ही वो उसके थोड़ा और करीब जाता है, एकदम से चीखता तड़पता है और एकदम से ज़ॉम्बी में बदल गया था। एलिस उसकी ऐसी हालत देखकर मदद के लिए चिल्लाती है, मगर अब वो उसे भी बहुत ही खतरनाक तरीके से नोच कर मार देता है। फिर इसके बाद बाहर जाकर आर्मी के लोगों पर हमला करता है। डॉक्टर Don के बच्चों को लेकर सेफ जोन की तरफ भागती है, मगर Don सेफ जोन की तरफ भी आ गया था और लोगों की चीखों पुकार सुनकर उस तरफ के दरवाजे को तोड़ने लगता है। Don का बेटा उसे देखकर भागता है, एक एसी वेंट में जाकर छुप गया था। नीचे से लोगों की चीखों पुकार की आवाजें आ रही थी। Don उन्हें काट कर ज़ॉम्बी बना रहा था। फिर आगे ज़ॉम्बी बनने वाले लोग दूसरे लोगों को ज़ॉम्बी बना रहे थे। हर जगह पर हलचल थी, सभी अपनी जान बचाकर यहाँ से भागना चाहते थे। तभी snipers को भी अलर्ट किया जाता है, मगर उन्हें ये समझने में बहुत मुश्किल हो रही थी कि कौन ज़ॉम्बी है और कौन नहीं। तभी उन सभी को ये ऑर्डर दिया जाता है कि सबको मार दें। ये बात सुनकर उसी स्नाइपर Doyle को, जो हमने कहानी के शुरू में देखा, उसे काफी अजीब लगता है, क्योंकि उसे लोगों को बचाना था, उनकी मदद करनी थी, ना कि उन्हें मारना था। वो देखता है कि Don के बेटे के आगे एक ज़ॉम्बी आता है जिसे वो शूट करके मार देता है, मगर उसने Don के बेटे को नहीं मारा था, इसीलिए वो अपनी इस ड्यूटी को छोड़ देता है। Don के बेटे को एक आदमी अपने साथ कमरे में ले आया था, जहाँ पर बहुत अंधेरा था। उधर ही उसे अपनी बहन और डॉक्टर मिली थी। इनके अलावा यहाँ पर और भी बहुत से लोग थे। बूढ़ी औरत बाहर का नजारा देखकर बहुत परेशान हो जाती है और कहती है कि आखिर ये सब लोगों को क्यों मार रही हैं। तभी यहाँ पर Doyle आ जाता है, जो सबको यहाँ से चलने का कहता है, क्योंकि यहाँ पर रुकना खतरे से खाली नहीं था। वो जब सब यहाँ से जाने लगते हैं तो इन पर भी आर्मी फायरिंग कर देती है, जिसमें बूढ़ी औरत मर गई थी। Doyle के साथ डॉक्टर और Don के बच्चे थे। तभी Doyle को उसके एक दोस्त का फोन आता है जो कि आर्मी में था, जिसके पास हेलीकॉप्टर था। वो कहता है देखो, कुछ वक्त में सारे शहर को बॉम्ब से उड़ाने का ऑर्डर दिया गया है, तुम्हें मैं जिस जगह की लोकेशन भेज रहा हूँ वहाँ पर आकर मुझसे मिलो, मैं तुम्हें बचाता हूँ। अब ये सभी एक टनल के रास्ते से वहाँ से बाहर आते हैं। तभी उधर बहुत बड़ा धमाका हुआ था। आर्मी ने सेफ जोन में जितने भी ज़ॉम्बीज या बचे हुए इंसान थे, सभी को धमाके से उड़ा दिया था। डायल डॉक्टर और बच्चों को लेकर भागता है। ये सभी उसके दोस्त की बताई हुई जगह पर आ गए थे। तभी डायल का दोस्त भी हेलीकॉप्टर लेकर आ जाता है। वो डायल को बताता है कि तुम्हारे पीछे कुछ बचे हुए ज़ॉम्बीज आ रही हैं। ये सुनकर डायल बच्चों और डॉक्टर को छुपने का कहता है। उसका दोस्त इतने सारे लोगों को देखकर कहता है, देखो डायल, मुझे सिर्फ़ तुम्हें लेने का कहा गया है। अगर मैं किसी भी बचे हुए सिविलियन शहरी को बचाकर ले गया तो आर्मी वाले मुझे भी मार देंगे। लेकिन डायल अकेला उसके साथ नहीं जाता। वो सबकी मदद करना चाहता था, इसीलिए वो अकेला ही उसे वहाँ से भेज देता है। तभी इनके पीछे बहुत से ज़ॉम्बीज पड़ गए थे। ये भाग कर शहर की तरफ़ आते हैं। शहर में आर्मी ने ज़ॉम्बीज को मारने के लिए जहरीली गैस छोड़ी हुई थी, जिस वजह से वहाँ पर आम इंसान सांस नहीं ले सकता था। उससे बचने के लिए ये एक गाड़ी में जाकर छुप जाते हैं। अब सारे ज़ॉम्बीज उनकी गाड़ी के आसपास आकर इन पर हमला कर रहे थे, मगर गैस की वजह से वो ज़ॉम्बीज वहीं पर मर जाते हैं। पीछे आर्मी के लोग भी थे जो सबको यहाँ पर खत्म करने आ रहे थे। डायल और डॉक्टर की गाड़ी स्टार्ट होने का नाम नहीं ले रही थी। तभी डायल गाड़ी से बाहर निकलता है और गाड़ी को धक्का लगाने लगता है, मगर वो आर्मी की नज़रों में आ गया था। आर्मी वाले उसे भी इन्फेक्टेड समझकर मार देते हैं। डॉक्टर बच्चों को बचाकर गाड़ी चलाकर टनल तक पहुँच गई थी, मगर वहाँ पर आकर उन्हें Don का ज़ॉम्बी दिखता है। उसने यहाँ पर डॉक्टर को भी मार दिया था। इसी बीच Don के बेटा बेटी भी अलग हो जाते हैं। Don ने अपने ही बेटे पर हमला कर दिया था, मगर उसके बेटे के अंदर भी Alice की तरह ही ताकत थी, जिस वजह से वो भी ज़ॉम्बी में नहीं बदलता। तभी Don की बेटी आकर गन से अपने ही डैड को मार देती है और बहुत रोती है। ये दोनों बहन भाई स्टेडियम में पहुँच गए थे, जहाँ पर वो ही डायल का दोस्त आता है, जिसके पास हेलीकॉप्टर था। वो उन बच्चों को देखकर सोचता है कि उसे इन्हें बचाना चाहिए या नहीं बचाना चाहिए, शायद वो इन्फेक्टेड ना हो, मगर फिर भी वो उन्हें बचा लेता है और अपनी हेलीकॉप्टर में ब्रिटेन शहर से बाहर ले गया था। हमें शहर का नज़ारा दिखाया जाता है। फिर हम अट्ठाईस दिन के बाद देखते हैं, जहाँ पर बचे हुए ज़ॉम्बीज एक टनल के रास्ते से पेरिस शहर में पहुँच गए थे और Don के बेटा बेटी का क्या हुआ, वो कहाँ पर गए, इस बारे में हमें नहीं बताया गया। इसी के साथ इस फ़िल्म की कहानी भी यहीं पर खत्म हो जाती है।